भारत और Nepal के बीच करीब नौ महीने बाद आज काठमांडू में बातचीत होगी। औपचारिक तौर पर इसका एजेंडा भारत की तरफ से Nepal में चलाए जा रहे प्रोजेक्ट्स की समीक्षा है, लेकिन दोनों देश सीमा विवाद समेत कुछ दूसरे मुद्दों पर भी बातचीत कर सकते हैं। इस वर्चुअल बातचीत को दोनों पक्षों की ओर से अच्छी पहल के तौर पर देखा जा रहा है।
भारत और Nepal के विदेश मंत्रालय के अधिकारी Nepal की राजधानी काठमांडू में वर्चुअल बैठक करेंगे। Nepal में भारत के राजदूत विनय मोहन क्वात्रा बैठक में भारतीय दल का नेतृत्व करेंगे, जबकि Nepal की तरफ से विदेश मंत्रालय में सचिव शंकर दास बैरागी वार्ता में शामिल होंगे। बातचीत को आर्थिक और विकास से जुड़े मुद्दों को लेकर होने वाली नियमित अंतराल की वार्ता बताया जा रहा है। इसका आयोजन दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय परियोजनाओं के कार्यान्वयन की समीक्षा करने के लिए संयुक्त निरीक्षण समिति की बैठक के रूप में होगा। 2016 में Nepal के तत्कालीन प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल भारत आए थे। तब दोनों देशों ने आपसी विवाद सुलझाने और सहयोग बढ़ाने के लिए एक तंत्र स्थापित किया था। प्रस्तावित बैठक इसी तंत्र के तहत आठवीं बातचीत होगी। इससे पहले भारत Nepal के बीच पिछले साल जुलाई में इसी तंत्र के तहत वार्ता हुई थी, जिसमें cross border rail link, petroleum pipeline, सड़क, पुल, एकीकृत बॉर्डर चेक पोस्ट, ऊर्जा, सिंचाई और भूकंप के बाद पुनर्निर्माण जैसी परियोजनाओं के कार्यान्वयन की समीक्षा की गई थी। इस बीच Nepal के विदेश मंत्री प्रदीप कुमार ग्यावली ने कहा है कि भारत के साथ उनके देश का क्षेत्र संबंधित विवाद केवल वार्ता के माध्यम से ही हल किया जा सकता है।
अखिलेश सुमन के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, Rajya Sabha TV. भीषण।